Afghanistan के खिलाफ Pakistan की टीम की हार को दो दिन हो चुके हैं, लेकिन इस मैच को लेकर चर्चाएँ लगातार जारी हैं। फैन से लेकर पूर्व क्रिकेटर सभी टीम को लेकर सवाल उठा रहे हैं। खासकर Babar Azam अपनी कप्तानी को लेकर कई पूर्व क्रिकेटर के निशाने पर आ गए हैं। इसी बीच Pakistan दिग्गज Mohammad Yousuf ने Pakistan कप्तान को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। Pakistan के पूर्व कप्तान Mohammad Yousuf ने दावा किया कि चेन्नई में Pakistan को अफगानिस्तान से मिली करारी हार के बाद Babar Azam ड्रेसिंग रूम में रो पड़े थे। यह हार Pakistan की लगातार तीसरी हार थी और इसने मैन इन ग्रीन के विश्व कप अभियान को खतरे में भी डाल दिया है। अफगानिस्तान ने बल्ले से शानदार प्रदर्शन किया और दो सौ तिरासी रन के लक्ष्य को आठ विकेट शेष रहते हुए हासिल भी कर लिया। यह वनडे में Pakistan की अफगानिस्तान से पहली हार थी। बता दें कि इस हार के बाद Babar Azam की कप्तानी पर भी कड़ी आलोचना हुई थी। Pakistan के कई पूर्व दिग्गज खिलाड़ियों ने उन्हें औसतन कप्तान कहकर बुलाया था। तो वहीं यूसुफ ने Babar Azam को समर्थन देते हुए कहा कि Babar Azam अकेले इस मैच के लिए दोषी नहीं है। दरअसल यूसुफ ने एक टीवी शो के दौरान कहा, मैंने सुना है कि सोमवार रात अफगानिस्तान के खिलाफ हार के बाद Babar Azam खूब रो पड़े थे। इसमें सिर्फ Babar Azam की गलती नहीं है, इसमें पूरी टीम और टीम मैनेजमेंट शामिल है। हम इस कठिन समय में Babar Azam के साथ हैं और पूरा देश उनके साथ है। अफगानिस्तान से हार के बाद प्रेजेंटेशन सेरेमनी में Babar Azam ने कहा था कि इस हार को लिए पूरी टीम को नुकसान होगा। दरअसल अफगानिस्तान के खिलाफ मैच में मिली हार के बाद Babar Azam काफी निराश दिखाई दिए थे। उन्होंने खुद स्वीकार किया था कि उनकी टीम ने अच्छा खेल नहीं दिखाया। हार के बाद Babar Azam ने कहा, इस हार से हम बेहद निराश हैं। हमारी टीम ने अच्छा स्कोर नहीं बनाया था, लेकिन हमारे गेंदबाजों ने हमें निराश किया है। अगर आप किसी एक भी डिपार्टमेंट में अच्छा नहीं खेलेंगे तो मैच हारने के पूरे पूरे आसार होते हैं। अफगानिस्तान ने हमारी टीम को तीनों डिपार्टमेंट में पछाड़ दिया है, इसलिए वो जीत के हकदार हैं। अफगानिस्तान के बल्लेबाज हमारी गेंदों के खिलाफ आसानी से रन बनाते गए, चौके लगाते रहे, जिसमें हमें खामियाजा भुगतना पड़ा। हमारी टीम अच्छी नहीं खेल पा रही, खासकर गेंदबाजी और फील्डिंग में, लेकिन हम आगे आने वाले मैचों में चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। बता दें कि सेमीफाइनल क्वालिफिकेशन के मामले में Pakistan को अब मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। मेन इन ग्रीन को अब अपने सभी मैच जीतने होंगे। उनका नेट रन रेट भी निचले स्तर पर है, इसलिए सभी मैच जीतने के साथ साथ उन्हें नेट रन रेट का भी ध्यान रखना होगा और बड़े अंतर से ये सारे मैच जीतने होंगे। इतना ही नहीं, टीम को दूसरी टीमों के समीकरण पर भी निर्भर रहना होगा। बताते चलें कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान से लगातार मैच हारकर Pakistan की टीम काफी मुश्किल में फंस चुकी है और टीम के लिए सेमीफाइनल तक का सफर काफी मुश्किल हो गया है। Pakistan को world cup में चार और लीग मैच खेलने होंगे। उनका अगला मैच साउथ अफ्रीका के खिलाफ है, जबकि बाकी तीन मैच बांग्लादेश, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ है और टीम को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए ये सारे मुकाबले जीतने होंगे।